राधे सभी को। सो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs 2023 के, और इस पार्ट में हम 300 Current Affairs कवर करने वाले हैं। और इससे पहले वाले पार्ट के अंदर मैंने 330 Current Affairs कवर करा दिए थे और टोटल 11 पार्ट मैंने बना रखे हैं। तो जिस बच्चे ने नहीं देखे हैं वो मेरी चैनल के प्लेलिस्ट में जाके last six month Current Affairs के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी और वहाँ पे आपको 11 पार्ट मिल जाएंगे, तो आप उनको देख के अपने Current Affairs कवर कर सकते हैं। और इस पार्ट के अंदर हम पूरे 300 Current Affairs देखने वाले हैं। सो जो भी बच्चा चैनल पर नया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन क्लिक कर ले, ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम पर पहुंचते रहे और आपकी प्रिपरेशन जो है बेहतर होती रहे। सो क्वेश्चन नंबर 331 है और इस क्वेश्चन में आपको बताना है हाल ही में किस देश ने अपना पहला operational earth observation satellite Taifa one launch किया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी केन्या ने। क्वेश्चन नंबर 332, विश्व का पहला एशियाई गिद्ध संरक्षण केंद्र कहां पे स्थापित किया जाएगा? तो इंपॉर्टेंट है, विश्व का पहला एशियाई गिद्ध संरक्षण जो है भारत के उत्तर प्रदेश में स्थापित किया जाएगा। तो इस लिहाज से काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, आपको मार्क करके रखना है। क्वेश्चन नंबर 333, हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े और शक्तिशाली रॉकेट स्टारशिप की लॉन्चिंग फेल हो गई, इसे किसने लॉन्च किया था? तो ऑप्शन डी स्पेस एक्स ने। क्वेश्चन नंबर 334, हाल ही में किसे प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया गया है? Option A Raj Subramaniam. Question number 335, Saathi portal और मोबाइल ऐप किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? ऑप्शन सी कृषि मंत्रालय के द्वारा। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 336, भारतीय सेना ने सैनिक कर्मियों को चीनी भाषा का प्रशिक्षण देने के लिए किस यूनिवर्सिटी के साथ समझौता किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option B Tezpur university Assam. Question number 337, Bharat की पहली semi high speed regional rail का नाम बदलकर क्या रखा गया है? ऑप्शन बी रैपिडेक्स। इंपॉर्टेंट है, याद रखना इसको भी। क्वेश्चन नंबर 338, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने ऑनलाइन गैम्बलिंग पर प्रतिबंध लगाने वाला विधेयक पास किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी तमिलनाडु ने। क्वेश्चन नंबर तीन सौ उनतालीस, कजाकिस्तान के अस्ताना में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में भारत कुल कितने पदक अपने नाम कर सातवें स्थान पर रहा? ऑप्शन सी 14 पदक के साथ सातवें स्थान पर रहा। क्वेश्चन नंबर 340, 7 अप्रैल को किस थीम के साथ विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया?
Option B health for all के साथ 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस बनाया गया। क्वेश्चन नंबर 341, अमेरिका ने यूक्रेन के लिए 36वें सुरक्षा पैकेज के तौर पर कितनी अमेरिकी डॉलर की घोषणा की? ऑप्शन बी 325 मिलियन डॉलर की। क्वेश्चन नंबर 342, नेशनल क्वांटम मिशन के तहत कितने करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं? ऑप्शन बी 3000 करोड़ रुपए। क्वेश्चन नंबर 343, Wisden cricketers of the year चुने जाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? Option C Harmanpreet Kaur. Question number 344, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के तहत कितने करोड़ रुपए की परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है? ऑप्शन बी 638 करोड़ रुपए की परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। क्वेश्चन नंबर 345, किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में युवा पोर्टल लॉन्च किया है? Option D doctor Jitendra Singh ji ने। क्वेश्चन नंबर 346, एप्पल कंपनी ने भारत में अपना पहला स्टोर किस शहर में लॉन्च किया? काफी इंपॉर्टेंट है, पहला स्टोर जो एप्पल का मुंबई। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 347, उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम मित्रा पार्क का उद्घाटन किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों सही है, मतलब हरदोई और लखनऊ दोनों जगह पर प्रधानमंत्री मोदी ने पीएम मित्रा पार्क का उद्घाटन किया है। क्वेश्चन नंबर 338, किस केंद्रीय मंत्री ने संगठन से समृद्धि अभियान की शुरुआत की है? ऑप्शन बी गिरिराज सिंह जी ने। क्वेश्चन नंबर तीन सौ उनचास, G twenty digital economy working group की बैठक किस शहर में गई? तो तीन सौ उनचास का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए हैदराबाद में। जी ट्वेंटी से क्वेश्चन आने की पूरी संभावना रहेंगे, तो इसको आपको पढ़ के रखने पड़ेंगे जी ट्वेंटी के क्वेश्चन सारे। क्वेश्चन नंबर 350, अज्ञात शवों की पहचान के लिए डीएनए डेटाबेस तैयार करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये काम करने वाला जो पहला राज्य बना है वो है option C Himachal Pradesh. Question number तीन सौ इक्यावन, हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार फसल बीमा योजना के कार्यान्वयन में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? जो इसका राइट आंसर होगा option D Karnataka. Question number पांच सौ बावन, नाटो का इकतीसवां सदस्य देश कौन बना है? बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो नाटो का जो इकतीसवां जो सदस्य देश बना है उसका नाम है फिनलैंड। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन सौ तिरपन, पुरुषों के टी ट्वेंटी क्रिकेट टीम में अंपायरिंग करने वाली प्रथम महिला कौन बनी है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी किम कॉटन। क्वेश्चन नंबर तीन सौ चौवन, चुनाव आयोग ने कहां से पहली बार वोट फ्रॉम होम की शुरुआत की है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए कर्नाटका से। क्वेश्चन नंबर तीन सौ पचपन, Reserve Bank of India RBI की स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए एक अप्रैल को। क्वेश्चन नंबर तीन सौ छप्पन, हाल ही में जारी संयुक्त राष्ट्र विश्व जनसंख्या रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी पहुंच गई है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी एक सौ बयालीस पॉइंट छियासी करोड़। क्वेश्चन नंबर तीन सौ सत्तावन, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया से खबरों में रहा इल्सा क्या है? तो जो इल्सा है वो है ऑप्शन सी चक्रवात तूफान। क्वेश्चन नंबर तीन सौ अट्ठावन, किस ट्रांसजेंडर को बिहार राज्य चुनाव स्टेट आइकॉन बनाया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए मोनिका दास को। क्वेश्चन नंबर तीन सौ उनसठ, हाल ही में किस ऑटोमोबाइल कंपनी ने online retail sales platform Wheels on Web launch किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए टोयोटा ने। क्वेश्चन नंबर तीन सौ साठ, आईपीएल 2023 में शतक लगाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो आईपीएल 2023 में शतक लगाने वाले जो पहले भारतीय बने हैं, इसका जो राइट आंसर होगा option C Venkatesh Iyer. Question number तीन सौ इकसठ, भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी वर्किंग ग्रुप की सौवीं बैठक का आयोजन कहां किया गया? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा वाराणसी में। क्वेश्चन नंबर तीन सौ बासठ, किस देश ने अपनी आखिरी तीन परमाणु रिएक्टरों को बंद कर दिया? तो ये जो देश है वो है ऑप्शन बी जर्मनी ने। क्वेश्चन नंबर तीन सौ तिरसठ, कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदारी बन गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यूएसए। काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर तीन सौ चौसठ, हाल ही में किस राज्य के कंबम अंगूर को जीआई टैग दिया गया है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर तीन सौ पैंसठ, पहली बार अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का ट्रायल किस शहर में किया गया? ऑप्शन बी कोलकाता में। क्वेश्चन नंबर तीन सौ छियासठ, भारत ने महिला एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में कुल कितने पदक जीते? तो तीन सौ छियासठ का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी सात पदक जीते। क्वेश्चन नंबर तीन सौ सड़सठ, किस कंपनी को हाल ही में मिनी रतन कैटेगरी वन का दर्जा मिला है? तो काफी इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन काफी और एग्जाम में आ जाते हैं। तो जो मिनी रतन कैटेगरी वन का दर्जा मिला है उस कंपनी का नाम है Option B solar energy corporation of India. तो तीन सौ सड़सठ का आंसर होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर तीन सौ अड़सठ, भारतीय नौसेना ने सिक्योर मैरीटाइम कम्युनिकेशन विकसित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो तीन सौ अड़सठ का जो राइट आंसर होगा option B Raman research institute के साथ। क्वेश्चन नंबर तीन सौ उनहत्तर, ट्रांसजेंडर समुदाय को किस राज्य सरकार ने ओबीसी का दर्जा दिया है? तीन सौ उनहत्तर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश सरकार ने। क्वेश्चन नंबर तीन सौ सत्तर, किस देश ने क्रिप्टो फार्मों को लाइसेंस देने की पहल शुरू की है? तो ऑप्शन सी अल सल्वाडोर ने क्रिप्टो फार्मों को लाइसेंस देने की पहल शुरू की है।
क्वेश्चन नंबर तीन सौ इकहत्तर है और इस क्वेश्चन में आपको बताना है, पशु संरक्षण के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने हाल ही में अ हेल्प कार्यक्रम शुरू किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए उत्तराखंड ने। क्वेश्चन नंबर तीन सौ बहत्तर है, रिपोर्ट के अनुसार देश में बाघों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? इंपॉर्टेंट याद रखना, तीन हज़ार एक सौ सड़सठ हमारे देश में बाघों की संख्या हो गई है। तो इंपॉर्टेंट मार्क करके रखना, ये क्वेश्चन आने के चांस हो सकते हैं आपके एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर तीन सौ तिहत्तर है, किस पॉलिटिकल पार्टी को हाल ही में नेशनल पार्टी का दर्जा मिला है? तो जो हाल ही में आम आदमी पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा मिला है, तो ऑप्शन बी इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन सौ चौहत्तर है, आईपीएल में सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले भारतीय कौन बन गए हैं? तो उनका नाम है ऑप्शन बी हर्षद पटेल। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ पिचहत्तर की तरफ। इस क्वेश्चन में आपको बताना है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हाल ही में किस प्रदेश में Y break village programme launch किया है? तो जो ये प्रोग्राम है वो लॉन्च किया गया है अरुणाचल प्रदेश में, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन सौ छिहत्तर है, आईपीएल में सबसे तेज छः हज़ार रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी डेविड वार्नर। तो आईपीएल के अंदर डेविड वार्नर ने छः हज़ार रन सबसे तेज बनाए हैं। तीन सौ छिहत्तर का राइट आंसर बी है। क्वेश्चन नंबर तीन सौ सतहत्तर है, किस भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ को सांख्यिकी में 2023 का अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया है? तो इनका नाम है सी राधाकृष्ण राव, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन सौ अठहत्तर है, ग्लोबल वॉचडॉग द्वारा जारी freedom in the world index 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे कम आज़ाद देश का दर्जा किसे मिला है? तो तीन सौ अठहत्तर का जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन बी तिब्बत को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन सौ उनासी है, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने B H O R O X A app launch किया है, यह किससे संबंधित है?
तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, महिला सुरक्षा से संबंधित है। तो याद रखना B H O R O X app launch की गई है हमारे राष्ट्रपति के द्वारा और इस ऐप का जो संबंध है वो महिलाओं की सुरक्षा से है। क्वेश्चन नंबर तीन सौ अस्सी है, किस राज्य ने हाल ही में महात्मा ज्योतिबा फुले की जयंती को सार्वजनिक अवकाश के रूप में घोषित किया है? तो कौन सा राज्य है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option D, Rajasthan. Question number तीन सौ इक्यासी है, हाल ही में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में अपनी यात्रा के दौरान तुलसी घाट बहाली परियोजना का शुभारंभ किया? तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ऐसे क्वेश्चन आने के चांस हो सकते हैं एग्जाम के अंदर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन ए, युगांडा में। क्वेश्चन नंबर तीन सौ बयासी, किस भारतीय को हाल ही में टाइम हंड्रेड पोल का विजेता चुना गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा शाहरुख खान है। क्वेश्चन नंबर तीन सौ तिरासी, फीफा विश्व रैंकिंग 2023 में कौन शीर्ष पर है? तो फीफा विश्व रैंकिंग में जो शीर्ष पर है वो कंट्री का नाम है अर्जेंटीना। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन सौ चौरासी, वाराणसी के किस उत्पाद को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो वाराणसी का एक उत्पाद इसको जीआई टैग प्रदान किया गया है, उसका नाम आपको बताना है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, बनारसी पान और बनारसी लंगड़ा आम। तो ये दोनों को जीआई टैग दिया गया है। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ पिचासी की तरफ। भारत के किस स्टार्टअप ने थ्री डी प्रिंटेड क्रायोजेनिक इंजन का सफल प्रशिक्षण किया है? तो बताना उस स्टार्टअप का नाम क्या है। तो तीन सौ पिचासी का राइट आंसर होगा option B, Skyroot Aerospace. तो स्काई रूट एरोस्पेस ने three D printed cryogenic engine का सफल प्रशिक्षण किया है। तीन सौ पचासी का राइट आंसर है बी। क्वेश्चन नंबर तीन सौ छियासी देख लो, हाल ही में डोप टेस्ट में फेल होने के कारण किस महिला वेटलिफ्टर पर चार साल का प्रतिबंध लगाया गया है? तो जो इसका राइट आंसर होगा तीन सौ छियासी का वो है ऑप्शन ए, संजीदा चानू को। तो संजीदा चानू पे ड्रॉप टेस्टिंग में फेल होने के कारण चार साल का प्रतिबंध लग गया है, वेट लिफ्टिंग में ये खेलती थी। क्वेश्चन नंबर तीन सौ सतासी देख सकते हो, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2023 में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट में 2022 की रिपोर्ट में जो शीर्ष पर रहा है वो उस राज्य का नाम आपको बताना है, तो वो है option A Karnataka. Question number तीन सौ अठासी है, किसे ट्री सीरीज ऑफ the world के रूप में मान्यता दी गई है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा मुंबई को। क्वेश्चन नंबर तीन सौ नवासी है, H three N eight bird flu से दुनिया की पहली मौत किस देश में दर्ज की गई? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी चीन में। ठीक है, तीन सौ नवासी राइट आंसर है चीन। क्वेश्चन नंबर तीन सौ नब्बे है, किस Bank ने हाल ही में स्टार्टअप के लिए अपनी पहली ब्रांच खोली है? तो तीन सौ नब्बे का राइट आंसर होगा option C State Bank of India ने। क्वेश्चन नंबर तीन सौ इक्यानवे, वर्ल्ड Bank ने वित्तीय वर्ष 2024 के लिए भारत के विकास दर को 6.6 परसेंट से घटाकर कितना कर दिया है? तो वर्ल्ड Bank ने कितना कर दिया है? 6.6 से घटाकर, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 6.30 प्रतिशत कर दिया है। क्वेश्चन नंबर तीन सौ बानवे है, नासा ने अपने चंद्र मिशन आर्टेमिस दो के लिए कितने अंतरिक्ष यात्रियों के नाम की घोषणा की है? तो ये जो है टोटल चार लोगों की नाम की घोषणा की गई है नासा के अपने चंद्रयान मिशन के लिए। क्वेश्चन नंबर तीन सौ तिरानवे, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्कूल चलो अभियान 2023 शुरू किया है? तो जो ये अभियान है ये उत्तर प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया है, राज्य के द्वारा शुरू किया गया है। क्वेश्चन नंबर तीन सौ चौरानवे, किस कंपनी ने हाल ही में साइकिल पोर्ट का अधिग्रहण किया है? तो ये कंपनी है अदानी ग्रुप, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन सौ पचानवे, नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के लिए पहले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम आपको बताना है। तीन सौ पचानवे का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी अमित क्षेत्रीय। तो नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के लिए जो पहले प्रमुख होंगे वो अमित क्षेत्रीय होंगे। तो ये नाम आपको थोड़ा याद रखना है। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन सौ छियानवे की तरफ। कौन सा राज्य 100% विद्युतीकृत रेलवे स्टेशन वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा हरियाणा। तो 100% विद्युतीकृत रेलवे नेटवर्क वाला भारत का पहला राज्य बना है हरियाणा। तीन सौ सत्तानवे क्वेश्चन नंबर है, प्रोजेक्ट आकाश तीर के तहत रक्षा मंत्रालय ने किसके साथ एक समझौता किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है option A Bharat electronics limited के साथ ये समझौता किया गया है। क्वेश्चन नंबर तीन सौ अट्ठानवे है, एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत कब तक दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सौर निर्माता बन जाएगा? तो 2026 तक भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सौर निर्माता बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन सौ निन्यानवे, पहले इंटरनेशनल क्वांटम कम्युनिकेशन कॉन्क्लेव का आयोजन किस शहर में किया गया? तो तीन सौ निन्यानवे का जो राइट आंसर होगा वो होगा बेंगलुरु में। तो पहले इंटरनेशनल क्वांटम कम्युनिकेशन कॉन्क्लेव का आयोजन बेंगलुरु में किया गया। तो तीन सौ निन्यानवे का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर चार सौ है, आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में क्षेत्रीय स्तर पर खोज और बचाव अभ्यास का संचालन किसने किया? तो इसका राइट आंसर होगा option B, Indian coast guard ने। क्वेश्चन नंबर 401 है, आईएनएस चिल्का के अग्निवीरों के पहले बैच की राउंड परेड के मुख्य अतिथि कौन थे? तो इनका नाम है पीटी उषा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 402 की तरफ। विश्व के सबसे ऊंचे रेलवे पुल चिनाब पुल की ऊंचाई कितनी है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये पुल है और जो इसकी ऊंचाई है वो है ऑप्शन ए तीन सौ उनसठ मीटर। क्वेश्चन नंबर 403 है, 26 मार्च 2023 को इसरो द्वारा लॉन्च किए गए वन वेब इंडिया मिशन 2 के लिए इस्तेमाल किए गए लॉन्च वाहन का नाम क्या है? तो इम्पोर्टेंट है, याद रखना, इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा option A L V M three M three. ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए है। क्वेश्चन नंबर 404, एशिया के सबसे बड़े ट्यूलिप गार्डन जम्मू कश्मीर का नाम क्या है? तो एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है जम्मू कश्मीर के अंदर है और उसका नाम बताना है आपको क्या है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा चौथे का, इंदिरा गांधी मेमोरियल। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। क्वेश्चन नंबर 405 है, किस हाईकोर्ट ने हत्या के केस में जमानत याचिका पर सुनवाई के दौरान आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चैट जीपीटी का उपयोग किया? तो वो जो हाईकोर्ट थी वो थी पंजाब एवं हरियाणा की। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 406, हाल ही में किसे केरल में सर्वोच्च नागरिक सम्मान केरल ज्योति से सम्मानित किया गया है? इन व्यक्ति का नाम बताना है आपको। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा एम टी वसुदेव नारायण को केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान केरल ज्योति सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 407, संगीत अकादमी द्वारा संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया है? तो इनका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी बॉम्बे जयश्री को संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है। क्वेश्चन नंबर 408, हाल ही में केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता 4% से बढ़ाकर डैश कर दिया है। तो कितना बढ़ा दिया है? वो बढ़ा दिया है ऑप्शन सी बयालीस परसेंट। क्वेश्चन नंबर 409 है, हाल ही में अर्जेंटीना के लुइस कैफरेली को एबेल पुरस्कार 2023 मिला है। यह पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो एबेल पुरस्कार जो है वो गणित के क्षेत्र में दिया जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 410, कौन सा राज्य हाल ही में स्वास्थ्य का अधिकार bill, right to health bill पारित करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो जो पहला राज्य बनता है या पहली चीज़ होती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, उसको याद रखना है आपको हमेशा। तो ऑप्शन डी राजस्थान ये करने वाला पहला राज्य बना है जहाँ पे राइट टू हेल्थ बिल पारित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 411 है, किस देश के टिम पेन ने क्रिकेटर के सभी प्रारूपों से संन्यास लिया है? तो ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया के। क्वेश्चन नंबर 412 है, किस भाषा की प्रसिद्ध लेखिका शिवशंकरी को उनकी 2019 की आत्मकथा सूर्यवंशम के लिए वर्ष 2022 का सरस्वती सम्मान मिला है? ऑप्शन बी तमिल भाषा की एक प्रसिद्ध लेखिका हैं और इनको इनकी आत्मकथा सूर्यवंशम के लिए वर्ष 2022 का सरस्वती सम्मान मिला है। क्वेश्चन नंबर 413, हाल ही में जारी हुए वर्ष 2023 की वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को इस रिपोर्ट के अनुसार 126वां स्थान मिला है। तो 413 का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 414 है, अंडर 21 समूह में पाक जलडमरू मध्य में सबसे तेज तैरने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा संपना रमेश शैलार ने ये रिकॉर्ड बनाया है पाक जलडमरू मध्य में सबसे तेज तैरने का। तो 414 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 415 की तरफ। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस जो है 16 मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 416 की तरफ। सामान्य बौद्ध विरासत का पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो ऑप्शन सी नई दिल्ली में ये आयोजन हुआ था। तो 416 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 417, हाल ही में कौन प्रथम भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिकी एयरफोर्स के सहायक रक्षा मंत्री बने हैं? इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखना। ऑप्शन डी रवि चौधरी जो है अमेरिकी एयरफोर्स के सहायक रक्षा मंत्री बने हैं। चार सौ सत्रह का राइट आंसर है ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर चार सौ अठारह है, हाल ही में भारत में अमेरिका के नए राजदूत कौन बने हैं? तो इनका नाम है एरिक गारसेटी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 419, हाल ही में जारी सिपरी की वर्ष 2023 रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयात देश कौन बन गया है? तो इम्पोर्टेंट नाम है, याद रखना, दुनिया का सबसे ज़्यादा जो हथियार आयात कर रहा है वो है भारत, हमारा है खुद का देश। सो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 420, वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट में भारत को इसमें जो स्थान मिला है वो है आठवां। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 421, किस पुरुष क्रिकेटर को फरवरी महीने के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? तो 421 का जो राइट आंसर होगा option C Harry Brook, England के ये खिलाड़ी हैं, इनको ICC player of the month फरवरी के लिए दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 422, हाल ही में वर्ष 2022 के व्यास सम्मान के लिए किसे चुना गया? तो व्यास सम्मान के लिए ऑप्शन सी डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को चुना गया। क्वेश्चन नंबर 423, ऑस्कर अवार्ड 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? तो ऑस्कर अवार्ड 2023 में जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रहे हैं उनका नाम है ऑप्शन ए ब्रेंडन फ्रेजर। इस बार के सबसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में उभर के निकले हैं ब्रेंडन फ्रेजर। तो 423 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। चलते हैं 424 क्वेश्चन नंबर की तरफ। 10 मार्च को सीआईएसएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो कौन सा ये स्थापना दिवस था सीआईएसएफ का? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी चौवनवा। क्वेश्चन नंबर 425 है, भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की पहली महिला कमांडर कौन बनी है? तो इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखना, आने के पूरे चांसेस होंगे। ऑप्शन सी सलीजा धामी जो है पहली महिला कमांडर बनी है जो लड़ाकू इकाई की होंगी। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 425 का सी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 426 है, Railway ने कब तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन बनाने का लक्ष्य रखा है? तो 2030 तक Railway ने शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन बनाने का लक्ष्य रखा है। 426 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 427, हाल ही में किसने प्रित्जर आर्किटेक्चर प्राइज 2023 जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा option A sir David Chipperfield. इन्होंने प्रित्जर आर्किटेक्चर प्राइज 2023 जीता है। 427 का आंसर होगा ए। तो क्वेश्चन नंबर 428 है, BBC India sports women of the year 2022 पुरस्कार किसने जीता है? तो ऑप्शन सी मीराबाई चानू ने जीता है। क्वेश्चन नंबर चार सौ उनतीस, नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अनुपमा उपाध्याय ने नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है महिला एकल में। चार सौ उनतीस का right answer option C. Question number 430 है, हेकानी जखालू भारत के किस राज्य की पहली महिला विधायक एमएलए बनी है? तो ऑप्शन डी नागालैंड, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर 431, हाल ही में किस महिला फुटबॉल ने FIFA player of the year 2022 पुरस्कार जीता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा एलेक्सिया पुटेलस। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 432 की तरफ। हाल ही में किस पुरुष फुटबॉलर ने FIFA player of the year 2022 पुरस्कार जीता है? तो इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना। महिला का नहीं आया तो पुरुष का आने की संभावना हो सकती है एग्जाम के अंदर। तो 432 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी लियोनेल मेसी ने 2022 का FIFA player of the year जीता है। क्वेश्चन नंबर 433, हाल ही में जारी हुए वर्ष 2023 की ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत को 55 देशों में कौन सा स्थान मिला? तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 की रिपोर्ट के अनुसार भारत को 55 देशों में जो स्थान मिला है ऑप्शन बी बयालीसवां। ठीक है, तो 433 का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 434, हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने ICC women's T twenty world cup 2023 का खिताब जीता है? तो नाम याद रखना, काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है। तो ICC women's T twenty world cup 2023 का खिताब जीतने वाली वो टीम है महिलाओं में, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 435 की तरफ। सेवलॉन इंडिया ने दुनिया का पहला हेड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी सचिन तेंदुलकर को। तो सेवलॉन इंडिया ने दुनिया का पहला जो हेड एम्बेसडर नियुक्त किया है वो है सचिन तेंदुलकर को। क्वेश्चन नंबर 436 है, रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब किसने जीता? तो 436 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सौराष्ट्र ने। क्वेश्चन नंबर 437, जातिगत भेदभाव पर प्रतिबंध लगाने वाला अमेरिका का पहला शहर कौन बना है? अभी भी वहाँ पे जातिगत भेदभाव होते हैं, देख सकते हो। तो वो कौन सा शहर है जहाँ पे जातिगत भेदभाव पर प्रतिबंध लगाया गया है, उस शहर का नाम बताना है। तो चार सौ सैंतीस का राइट आंसर होगा option A Seattle. Question number चार सौ अड़तीस, पचानवे अकादमी पुरस्कारों में किस भारतीय फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र लघु फिल्म श्रेणी में ऑस्कर 2023 जीता है? तो 438 का राइट आंसर होगा option C the elephant whisperers. Question number चार सौ उनतालीस, आठ मार्च 2023 को किस अभियान थीम के साथ अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया? तो इंपॉर्टेंट होती थीम, याद रखना, इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी बार देखने को मिल जाते हैं। तो चार सौ उनतालीस का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी एम्ब्रेस इक्वलिटी। तो चार सौ उनतालीस का राइट आंसर है ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 440, किस Bank ने अपनी पहली इलेक्ट्रॉनिक Bank गारंटी जारी की है? तो उस Bank का आपको नाम बताना है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, राइट आंसर होगा यस Bank. क्वेश्चन नंबर 441, एससीओ राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो एससीओ राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की जो बैठक थी वो जो आयोजित हुई थी ऑप्शन बी नई दिल्ली में। काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखना। क्वेश्चन नंबर 442, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ आईबीए का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो 442 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अजय सिंह को। क्वेश्चन नंबर 443, नई दिल्ली में किस देश का दूतावास ने स्पेनिश हिंदी फुटबॉल शब्दकोश का लोकार्पण किया? तो इसका राइट आंसर आपको बताना है ऑप्शन बी ब्राजील ने। क्वेश्चन नंबर 444, फ्लैगशिप प्रोग्राम पीएम श्री किस मंत्रालय की पहल है? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा शिक्षा मंत्रालय की। क्वेश्चन नंबर 445, भारत के किस युवा खिलाड़ी ने world youth weight lifting championship में कांस्य पदक जीता है? तो 445 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए धनुष लोगानाथन। इन्होंने world youth weight lifting championship में कांस्य पदक जीता है। तो 445 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 446, कोलकाता नाइट राइडर ने किसे अपना अंतरिम कप्तान नियुक्त किया है? तो 446 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी नीतीश राणा को। क्वेश्चन नंबर 447, सिलिकॉन वैली Bank के सभी जमा और ऋण का किस Bank ने अधिग्रहण किया है? तो इंपॉर्टेंट है, बहुत बड़ा क्राइसिस आया था अमेरिका की ये Bank है उसके ऊपर, तो जो इसका अधिग्रहण किया गया था उस Bank का नाम बताना है। तो राइट आंसर होगा option B first सिटीजन्स Bank ने। क्वेश्चन नंबर 448, हाल ही में इसरो ने network access associated limited OneWeb के कितने सैटेलाइट को एक साथ लॉन्च किया? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसरो ऐसे काम करता रहता है। तो ऑप्शन डी 36, तो 36 सैटेलाइट को एक साथ लॉन्च किया है हमारी इसरो ने। क्वेश्चन नंबर चार सौ उनचास, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में एक से अधिक स्वर्ण पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय कौन बनी है? तो इम्पोर्टेंट है, याद रखना, ये दूसरी भारतीय बनी है जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। तो इनका नाम आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा option A Nikhat Zareen, option A इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 450, वर्ष 2023 के लिए असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा 450 का option D doctor Tapan Saikia. चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार सौ इक्यावन की तरफ। महिला प्रीमियम लीग 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? ये पहली बार हुआ था महिला प्रीमियम लीग 2023, तो इसमें जो खिताब किसे जीता था काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आने की पूरी संभावना होगी। तो चार सौ इक्यावन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी मुंबई इंडियंस ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार सौ बावन, उत्तराखंड सरकार किस शहर में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करेगी? तो हल्द्वानी में उत्तराखंड सरकार जो है स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करेगी। चार सौ बावन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर चार सौ तिरपन, online texture editing platform Grammarly के नए सीईओ कौन बने हैं? तो नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखना। तो इनका जो नाम है ऑप्शन ए राहुल रॉय चौधरी। तो ये अब ग्रैमली के नए सीईओ होंगे। क्वेश्चन नंबर चार सौ चौवन, हाल ही में एशियाई हॉकी महासंघ ने किस देश के हॉकी महासंघ को बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन अवार्ड से सम्मानित किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन सी भारत को। चार सौ चौवन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार सौ पचपन की तरफ। हाल ही में कौन सा देश ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट Bank का नया सदस्य बना है? तो इस देश का आपको नाम बताना है, ये कौन सा देश है जो ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट Bank का नया सदस्य बना है? ऑप्शन ए मिस्र। तो 455 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 456 है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा चार सौ छप्पन का वो है ऑप्शन ए 22 मार्च को। क्वेश्चन नंबर चार सौ सत्तावन, G twenty sustainable finance working group की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो चार सौ सत्तावन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए उदयपुर में।
क्वेश्चन नंबर चार सौ अट्ठावन, call before you ding app को किसने लॉन्च किया है? तो चार सौ अट्ठावन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए नरेंद्र मोदी ने। क्वेश्चन नंबर चार सौ उनसठ, सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स 2023 का टाइटल किसने जीता है? तो ये है ऑप्शन बी सर्जियो पेरिस, जिसने सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स 2023 का टाइटल जीता है। चलते क्वेश्चन नंबर 460 की तरफ। कॉफ़ी हाउस कंपनी स्टारबक्स के सीईओ का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो 460 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए लक्ष्मण नरसिम्हन। तो 460 का right answer option A. Question number चार सौ इकसठ, I double S F विश्व कप निशानेबाजी चैंपियनशिप में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में किसने गोल्ड मेडल जीता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा चार सौ इकसठ का वो है ऑप्शन ए सर्वजीत सिंह ने। तो क्वेश्चन नंबर चार सौ बासठ, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने किस भारतीय अमेरिकी अभिनेत्री को नेशनल ह्यूमैनिटी मेडल प्रदान किया है? तो चार सौ बासठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए मिंडी कैलिंग को। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार सौ तिरसठ, वित्तीय संकट से जूझ रही Swiss bank Credit Suisse bank का अधिग्रहण किसने किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी यूबीएस ग्रुप ने। क्वेश्चन नंबर चार सौ चौंसठ, हाल ही में किसने इंडियन वेल्स मास्टर्स का सिंगल्स टाइटल जीता है? तो ऑप्शन ए कार्लोस अल्काराज, इन्होंने इंडियन वेल्स मास्टर का सिंगल्स टाइटल जीता है। क्वेश्चन नंबर चार सौ पैंसठ, एटीपी मास्टर 1000 का खिताब जीतने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ऑप्शन डी रोहन बोपन्ना। चार सौ पैंसठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। चलते क्वेश्चन नंबर चार सौ छियासठ की तरफ। किस देश ने हाल ही में राष्ट्रीय सिनेमा रणनीति शुरू की है? तो चार सौ छियासठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी संयुक्त अरब अमीरात ने। क्वेश्चन नंबर चार सौ सड़सठ, पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क कितने राज्यों में स्थापित किया जाएगा? तो ऑप्शन सी सात राज्यों में। क्वेश्चन नंबर चार सौ अड़सठ, स्काईट्रैक्स द्वारा जारी दुनिया के टॉप एयरपोर्ट्स की लिस्ट में कौन सा एयरपोर्ट टॉप पर है? तो इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना इसको, option C Singapore Changi airport. Question number चार सौ उनहत्तर, नेपाल के तीसरे उपराष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राम सहाय प्रसाद यादव ने। चार सौ उनहत्तर का राइट आंसर ऑप्शन सी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार सौ सत्तर की तरफ। कौन सा Bank मुंबई इंडियंस का ऑफिशियल बैंकिंग बना है? तो चार सौ सत्तर का राइट आंसर होगा option B IDFC First Bank. Question number चार सौ इकहत्तर, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने किस सुरक्षा बल के पूर्व अग्निवीरों के लिए 10% आरक्षण की घोषणा की है? तो वो है CISF के लिए। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार सौ बहत्तर, हाल ही में इंटरनेशनल पब्लिकेशन सेंट्रल बैंकिंग ने किसे गवर्नर ऑफ the year 2023 से सम्मानित किया है? तो चार सौ बहत्तर का राइट आंसर होगा option C Shaktikanta Das. Question number चार सौ तिहत्तर, नई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट GPT चार को किसने लॉन्च किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए ओपन एआई ने। क्वेश्चन नंबर चार सौ चौंसठ, वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की पहली महिला लोको पायलट कौन बनी हैं? तो चार सौ चौंसठ का राइट आंसर होगा option D Surekha Yadav. Question number चार सौ पचहत्तर, भारत में किसे सी चेंजेस क्लाइमेट पहल का एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी श्रेया घोड़ावत। चार सौ पचहत्तर का राइट आंसर है सी। चलते क्वेश्चन नंबर चार सौ छिहत्तर की तरफ। किस कंपनी को हाल ही में आरबीआई की ओर से इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी का दर्जा मिला है? तो चार सौ छिहत्तर का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इरडा को। क्वेश्चन नंबर चार सौ सतहत्तर, जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्टिवल का आयोजन किस शहर में किया गया? तो ऑप्शन डी नई दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर चार सौ अठहत्तर, पिचानवे ऑस्कर अवार्ड सेरेमनी में किस मूवी के सॉन्ग नाटू नाटू को ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी का अवार्ड मिला है? तो वो है option C R R R movie को। तो चार सौ अठहत्तर का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार सौ उन्यासी की तरफ। भारत ने किस देश के साथ अनुसंधान, प्रौद्योगिकी और नवाचार सहयोग पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो चार सौ नवासी का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी मैक्सिको के साथ। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार सौ अस्सी की तरफ। ऑस्कर अवार्ड 2023 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किस अभिनेत्री ने जीता है? ऑप्शन ए मिशेल यो ने। क्वेश्चन नंबर चार सौ इक्यासी, अमेरिका की कौन सी Bank ने खुद को दिवालिया घोषित किया है? तो वो है Silicon Valley Bank. Option B इसका राइट आंसर होगा, इसने अपने आप को दिवालिया घोषित कर दिया है। क्वेश्चन नंबर चार सौ बयासी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना आने के चांस रहेंगे। पीएम मोदी ने किस राज्य में विश्व के सबसे लंबे railway platform Hubli railway platform जिसकी लंबाई 1507 मीटर का उद्घाटन किया है, वो है कर्नाटका का। तो इंपॉर्टेंट है, याद नाम, नाम याद रखना। क्वेश्चन नंबर चार सौ तिरासी, संतोष ट्रॉफी के छिहत्तरवें संस्करण का खिताब किस टीम ने जीता? तो इंपॉर्टेंट नाम है ऑप्शन बी कर्नाटका की टीम ने। क्वेश्चन नंबर चार सौ चौरासी, शेष भारत ने किसे हराकर प्रतिष्ठित ईरानी कप का खिताब जीता है? ऑप्शन ए मध्य प्रदेश को। क्वेश्चन नंबर चार सौ पिचासी, नौसेना कमांडरों के सम्मेलन 2023 के पहले संस्करण का आयोजन किस विमानवाहक पोत पर किया गया? तो चार सौ पिचासी का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी आईएनएस विक्रांत पर। क्वेश्चन नंबर चार सौ छियासी, हाल ही में भारत के इक्यासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो चार सौ छियासी का राइट आंसर होगा option B Sayantan Das. Question number चार सौ सतासी, विश्व वन्यजीव दिवस 2023 का थीम क्या है? Option B partnership for wild life conservation. Question number चार सौ अट्ठासी, किस खिलाड़ी ने ए एफ आई राष्ट्रीय थ्रो प्रतियोगिता के मेंस शॉटपुट इवेंट में गोल्ड मेडल जीता? ऑप्शन सी तेजिंदर पाल सिंह तौर ने। क्वेश्चन नंबर चार सौ नवासी, एक्सरसाइज डस्टलिक 2023 का आयोजन भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया गया? इंपॉर्टेंट है, ये नाम याद रखना इसमें। Option C Uzbekistan. Question number चार सौ नब्बे, Bipin the man behind the uniform पुस्तक के लेखक कौन है? तो इंपॉर्टेंट नाम है ऑप्शन बी रचना बिस्तव रावत। चलते क्वेश्चन नंबर चार सौ इक्यावन की तरफ। एशियाई शतरंज महासंघ ने किसे प्लेयर ऑफ the year पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो चार सौ इक्यावन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी डी गुकेश को। क्वेश्चन नंबर चार सौ बानवे, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने वित्तीय संकट से जूझ रहे श्रीलंका को कितने बिलियन डॉलर का बेल आउट पैकेज दिया है? तो चार सौ बानवे का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी तीन बिलियन का। क्वेश्चन नंबर चार सौ तिरानवे, नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप का महिला एकल खिताब किसने जीता? सो चार सौ तिरानवे का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अनुपमा उपाध्याय ने। क्वेश्चन नंबर चार सौ चौरानवे, अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने किसे अपना साइंस चीफ नियुक्त किया है? तो चार सौ चौरानवे का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी निकोला वॉक्स को। क्वेश्चन नंबर चार सौ पचानवे, किसे स्कॉटिश नेशनल पार्टी के अगले नेता के रूप में चुना गया है?
ऑप्शन बी हमजा यूसुफ को। क्वेश्चन नंबर चार सौ छियानवे, इंडियन मेंस हॉकी टीम के नया कोच किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए क्रिक फुल्टन, जो इंडियन मेंस हॉकी के नए कोच होंगे। तो ये नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ये आने के चांस हो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चार सौ सत्तानवे, केंद्रीय कृषि मंत्री ने किस शहर में एग्री यूनिट फेस्ट का उद्घाटन किया है? तो चार सौ सत्तानवे का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी बेंगलुरु में। क्वेश्चन नंबर चार सौ अट्ठानवे, हाल ही में केंद्रीय सरकार ने कितने H T T forty basic trainer aircraft की खरीद को मंजूरी दी है? तो चार सौ अट्ठानवे का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी सत्तर। क्वेश्चन नंबर चार सौ निन्यानवे, हाल ही में समीर खाकर का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो वो है अभिनय के क्षेत्र से थे। चार सौ निन्यानवे का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 का थीम क्या है? तो 500 का जो राइट आंसर होगा option B global science for global well being. तो 500 का राइट आंसर है ऑप्शन बी।
क्वेश्चन नंबर 501 है, क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट कौन बन गया है? तो वो है option B Kerala high court. Important है, याद रखना, ऐसे क्वेश्चन बहुत बारी एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 502, यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है? 502 का जो राइट आंसर होगा option C Ayushmann Khurrana. So UNICEF India ने आयुष्मान खुराना को नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है। क्वेश्चन नंबर 503, शतरंज में भारत के 80वें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी विघ्नेश एनआर। तो 503 का जो राइट आंसर है Vignesh NR. Question number 504, हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option A doctor Mahendra Mishra ji को। क्वेश्चन नंबर 505, किस राज्य में उत्तर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जा रहा है? तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना, क्योंकि उत्तर भारत में पहला परमाणु संयंत्र होगा। तो 505 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी हरियाणा में। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है ये। क्वेश्चन नंबर 506, भारत का पहला एग्री चैट बॉट अम्मा क्रूशाई कहाँ लॉन्च किया गया है? तो 506 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी उड़ीसा में। क्वेश्चन नंबर 507, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? तो नीति आयोग के जो नए सीईओ हैं उनका नाम आपको बताना है। Option A V V R Subrahmanyam. तो 507 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। ऐसे क्वेश्चन काफ़ी एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, तो आपको थोड़ा सा उस पर ध्यान रखना है नीति आयोग, नीति आयोग के सीईओ के बारे में। क्वेश्चन नंबर 508, हाल ही में रूस ने किस देश के साथ न्यू स्टार्ट नामक संधि तोड़ दिया है? तो वो है अमेरिका। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 509, दादा साहिब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किस फिल्म को बेस्ट फिल्म का पुरस्कार दिया गया है? तो 509 का राइट आंसर बताना है आपको, option C the Kashmir file को। क्वेश्चन नंबर 510, रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब किस क्रिकेट टीम ने जीता? तो 510 का जो राइट आंसर है ऑप्शन डी सौराष्ट्र ने। क्वेश्चन नंबर 511, बाफ्टा अवार्ड 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है? तो वो है ऑप्शन डी ऑस्टिन बटलर। तो 511 का राइट आंसर है ऑप्शन डी। 512 क्वेश्चन नंबर, भारतीय थल सेना का अगला उप प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो भारतीय थल सेना का जो अगला उप प्रमुख है उनका नाम option A N V Suchindra Kumar. Question number 513 है, कौन भारतीय अमेरिकी यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं? तो 513 का जो राइट आंसर है option D Neal Mohan, option D इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 514, टी ट्वेंटी I में 100 विकेट लेने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर कौन बनी है? तो टी ट्वेंटी I में 100 विकेट लेने वाली जो पहली भारतीय क्रिकेटर बनी है उनका नाम आपको बताना है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दीप्ति शर्मा। क्वेश्चन नंबर 515, किसे वर्ष 2022 के महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो 515 का राइट आंसर होगा option B Appa Sahib Dharmadhikari. Question number 516, हाल ही में किस महिला क्रिकेटर को जनवरी महीने के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो वो है ऑप्शन बी ग्रिस स्क्रीवेंस, जो इंग्लैंड से खेलती हैं। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 517, क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में शतक जड़ने वाले पहले भारतीय कप्तान कौन बने हैं? तो जिसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी रोहित शर्मा तीनों प्रारूपों में शतक जड़ने वाले पहले भारतीय कप्तान बन चुके हैं। तो तीनों प्रारूप की बात करें तो टेस्ट हो गया, ओडीआई हो गया, टी ट्वेंटी हो गया, इन तीनों में शतक जड़ने वाले ये पहले भारतीय कप्तान बन गए हैं। तो इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखना। क्वेश्चन नंबर 518, किस शहर में भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट खोला गया है? तो भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट जो है वो ऑप्शन बी कश्मीर में खोला गया है। तो इंपॉर्टेंट याद रखना क्योंकि भारत का पहला ऐसा कोई रेस्टोरेंट है तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 519, फ्रांसीसी खिलाड़ी राफेल वेरेन किस अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास लिया है? ऑप्शन सी फुटबॉल से। क्वेश्चन नंबर 520, किस देश के एरोन फिंच ने ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट से संन्यास संन्यास लिया है? तो आपको पता है एरोन फिंच जो है ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलते थे और इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 521 की तरफ। किस राज्य की सरकार ने लाडली बहना नामक योजना शुरू की है? 521 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी मध्य प्रदेश ने। 522, 1 फरवरी 2023 को भारतीय तटरक्षक बल आईसीजी ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? 522 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी सैंतालीसवां। क्वेश्चन नंबर 523, भारतीय वायुसेना आईएएफ के नए उप प्रमुख बने हैं? Option D Amar Preet Singh. सो 523 का राइट आंसर होगा Amarpreet Singh. Question number 524, man hockey world cup 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड, पूरे चांस हो गए आने के लिए, इंपॉर्टेंट मार्क करके रखना। जर्मनी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 525, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी काफी देखने को मिल जाता है एग्जाम के अंदर। तो 525 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए नोवाक जोकोविच ने। 526 question number, women under 19 T twenty world cup 2023 का खिताब किसने जीता है? ऑप्शन सी भारत ने। तो women's under 19 T twenty world cup 2023 का खिताब भारत ने जीता है। तो 526 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 527, 28 जनवरी को लाल लाजपत राय की कौन सी जयंती मनाई गई? तो 527 का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 528, आईसीसी पुरस्कार 2023 में किसे वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का पुरस्कार मिला है? तो 528 का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी नेट शिवर इंग्लैंड की खिलाड़ी हैं। वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का पुरस्कार मिला है। तो ये याद रखना, जो पूरे ईयर का जिसको खिताब जाता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, तो इसलिए आपको इसको थोड़ा सा ध्यानपूर्वक रखना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ उनतीस, आईसीसी पुरस्कार 2022 में किसे वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर का पुरस्कार मिला है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड, जो इसका राइट आंसर होगा पाँच सौ उनतीस का वो है ऑप्शन सी बाबर आजम, जो पाकिस्तान के लिए खेलते हैं, उनके कप्तान हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। 2022 का सर्वश्रेष्ठ जो पुरुष क्रिकेटर था और पुरस्कार जो है आईसीसी की तरफ से बाबर आजम को दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 530, हाल ही में कौन सा देश the agriculture innovation mission for climate पहल में शामिल हुआ है? Option C Bharat. Question number 531, किस भारतीय अमेरिकी ने हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव के लिए अपनी उम्मीदवारी पेश की है? तो वो कौन से भारतीय अमेरिकी हैं? तो 531 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी विवेक रामास्वामी। 531 का right answer option B. Question number 532, जातिगत भेदभाव पर रोक लगाने वाला पहला अमेरिकी शहर कौन बना? तो 532 का जो राइट आंसर होगा option B Seattle. Question number 533, IPL के लिए सनराइजर हैदराबाद ने किसे कप्तान नियुक्त किया है? 533 का राइट आंसर होगा option C Aiden Markram. Question number 534, किस प्रदेश में फ्रोजन लेक हाफ मैराथन का आयोजन किया गया? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए लद्दाख में। क्वेश्चन नंबर 535, बीसीसीआई ने महिला प्रीमियर लीग के टाइटल स्पॉन्सर किसे चुना है? तो इसका जो राइट आंसर होगा 535 का वो है ऑप्शन ए टाटा ग्रुप को। क्वेश्चन नंबर 536, भारतीय Railway ने हाल ही में किस राज्य में सभी ब्रॉड गेज रूट का विद्युतीकरण पूरा कर लिया? तो इसका जो राइट आंसर होगा option D Uttar Pradesh. Question number 537 है, दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किस फिल्म को फिल्म ऑफ द ईयर चुना गया? तो जो फिल्म ऑफ द ईयर चुना गया है वो है आर आर आर. चलते क्वेश्चन नंबर 538 की तरफ। Badminton Asia mixed team championship का कांस्य पदक किसने जीता? ऑप्शन ए भारत ने। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ उनतालीस, भारत उज्बेकिस्तान द्विवार्षिक सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास डस्टलिक 2023 का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, उत्तराखंड में। क्वेश्चन नंबर 540 है, किस देश के संयुक्त राष्ट्रीय सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, भारत को। क्वेश्चन नंबर 541 है, ए आई सी टी I किसके साथ मिलकर राष्ट्रीय स्तर के हैकथॉन कवच 2023 का शुभारंभ किया है? तो वो है दिल्ली पुलिस और विकास ब्यूरो के साथ। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 542, हाल ही में यूआईडीएआई द्वारा जारी नए एआई चैटबॉट का नाम क्या है? Option B Aadhaar Mitra. Question number 543, Bharat के किस टेक स्टार्टअप को एरो इंडिया 2023 शो में सौर संचालित ड्रोन सूरज का अनावरण किया? ऑप्शन बी गरुड़ एरोस्पेस ने। चलते क्वेश्चन नंबर 544 की तरफ। भारत के पहले चैट जीपीटी संचालित एआई चैटबॉट लेक्सी को किस फेंटिक कंपनी ने लॉन्च किया? Option C Velocity. Question number 545, PM Modi ने किस राज्य में जल जन अभियान का उद्घाटन किया? ऑप्शन नंबर सी राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर 546, रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की विमेंस क्रिकेट टीम का मेंटर किसे नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन बी सानिया मिर्जा को। क्वेश्चन नंबर 547, बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया? तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना, काफी बार यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 547 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए फिजी में। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 548, भारतीय सेना में शामिल स्वाम ड्रोन सिस्टम का निर्माण किस स्टार्टअप कंपनी ने किया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option C new space research and technology ने। तो 548 का ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 549, सऊदी अरब की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन है जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के एक मिशन में शामिल है? तो इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना। ऑप्शन बी रेयाना बरनावी। ये क्वेश्चन मैंने पहले भी कवर कर रखा है और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 550, स्वस्थ मन स्वस्थ घर किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक पहल है? ऑप्शन बी स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 551, वर्ल्ड Bank ने भूकंप प्रभावित तुर्की के लिए कितने अरब डॉलर की सहायता की घोषणा की है? तो तुर्की में जो हाल ही में भूकंप आया था, जहाँ बहुत ज़्यादा जान माल की हानि हो गई थी, तो वर्ल्ड Bank के द्वारा उनको जो मदद राशि दी गई है वो कितनी है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 1.78 अरब डॉलर। क्वेश्चन नंबर 552, के केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के नए उपराज्यपाल कौन बने हैं? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, काफी बार डायरेक्ट ही क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के अंदर। Option D doctor B D Mishra. Question number पाँच सौ तिरपन, पहले विमेंस प्रीमियर लीग के ऑक्शन में भारत की स्टार बल्लेबाज स्मृति मंधाना को किस टीम ने खरीदा? Option D Royal Challengers Bengaluru ने। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ चौवन, एरो इंडिया 2023 शो का थीम क्या है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा the runway to a billion opportunity. Question number पाँच सौ पचपन, भारत में पहली बार किस केंद्र शासित प्रदेश में लिथियम भंडार मिले हैं? तो ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर में। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ छप्पन, हाल ही में इसरो ने S S L V D two rocket से कितने सैटेलाइट को लो अर्थ ऑर्बिट में स्थापित किया? इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी तीन। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ सत्तावन, ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो पाँच सौ सत्तावन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी दसवीं। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ अट्ठावन, डिजिटल पेमेंट उत्सव किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक पहल है? Option D electronics and IT मंत्रालय द्वारा। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ उनसठ, अर्बन ट्वेंटी सिटी शेरपाओं की बैठक किस शहर में आयोजित की गई? ऑप्शन सी अहमदाबाद में। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ साठ, किस देश की सरकार ने 18 वर्ष और उससे अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की पांचवी खुराक देने की घोषणा की है? तो 560 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया ने। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ इकसठ, गूगल ने हाल ही में कौन सा एआई संचालित चैटबॉट लॉन्च किया है? Option B Bard. Question number पाँच सौ बासठ, तुर्की और सीरिया में हाल ही में आए भूकंप के कारण भारत द्वारा चलाए जा रहे अभियान को क्या नाम दिया गया है? इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। Option C operation Dost. Question number पाँच सौ तिरसठ, किसने लगातार छठे वर्ष एडीटी बेस्ट अवार्ड 2023 जीता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा NTPC ने, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ चौंसठ है, ग्रीन बॉन्ड लॉन्च करने वाला देश का पहला नागरिक निकाय कौन बना है? तो option A Indore municipal corporation green bond launch करने वाला देश का पहला नागरिक निकाय बना है। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना, इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में बहुत देखने को मिल जाते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ पैंसठ, भारत के किस म्यूजिक कंपोजर ने प्रतिष्ठित ग्रैमी अवार्ड 2023 जीता है? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा रिकी केज। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच सौ छियासठ, कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का पूर्ण सदस्य बना है? ऑप्शन सी ऑस्ट्रिया, यूरोप की कंट्री है, तो ये अब पूर्ण सदस्य देश बन गया है सौर संगठन का। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ सड़सठ, किसने यात्रियों के लिए व्हाट्सएप फूड डिलीवरी सुविधा शुरू की है? ऑप्शन बी इंडियन Railway ने। तो इंडियन Railway ने यात्रियों के लिए व्हाट्सएप फूड डिलीवरी सुविधा शुरू की है। पाँच सौ अड़सठ क्वेश्चन नंबर, डिजी यात्रा सुविधा देश के और कितने एयरपोर्ट पर लागू की जाएगी? तो जो डिजी यात्रा सुविधा जो है वो चार एयरपोर्ट पर लागू की जाएगी। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ उनहत्तर, किसने अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी कांगो गणराज्य ने। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ सत्तर, किस भारतीय रेसलर ने जाग्रेब ओपन चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता है? ऑप्शन डी रवि कुमार दहिया ने। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ इकहत्तर, इंटरनेशनल क्रिकेट में तीनों फॉर्मेट में शतक जड़ने वाले सबसे युवा क्रिकेटर कौन बने हैं? तो ऑप्शन सी शुभमन गिल। तो पाँच सौ इकहत्तर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ बहत्तर, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में किस राज्य की टीम ने वाटर स्पोर्ट, कैनोइंग और कयाकिंग में सभी चार गोल्ड मेडल जीते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश ने। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ तिहत्तर, केंद्रीय बजट 2023 में भारतीय Railway के लिए कितने लाख करोड़ रुपए की पूंजी परिव्यय आवंटित की गई है? ऑप्शन डी दो लाख चालीस हजार करोड़ रुपए। चलते क्वेश्चन नंबर पाँच सौ चौहत्तर की तरफ, संपूर्ण पर्यटन पैकेज के तहत कितने पर्यटन स्थलों का विकास किया जाएगा? ऑप्शन ए पचास। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ पिचहत्तर, बजट 2023-24 के अनुसार आईटीआर के लिए संशोधित औसत प्रोसेसिंग समय क्या है? ऑप्शन डी 16 दिन। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ छिहत्तर, बजट 2023-24 में सरकार ने कुल कितनी खर्च का अनुमान प्रस्तुत किया है? 45.03 लाख करोड़ रुपए। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ सतहत्तर, आईएमएफ की वर्ल्ड इकोनॉमिक्स आउटलुक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष दो हज़ार तेईस में भारत की विकास दर का पूर्वानुमान क्या है? सात प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ अठहत्तर, चौसठवें गणतंत्र दिवस परेड में शामिल किस राज्य की झांकी को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वो थी उत्तराखंड की झांकी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। तो चौसठवें गणतंत्र दिवस पे उत्तराखंड की झांकी को प्रथम पुरस्कार सम्मानित किया गया है। चलते क्वेश्चन नंबर पाँच सौ उन्यासी की तरफ, किस बजट को अमृतकाल का पहला बजट कहा गया है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन डी
2023-24। क्वेश्चन नंबर 580 है, किस राज्य ने अगले वित्तीय वर्ष से बेरोजगार युवाओं को मासिक भत्ता देने की घोषणा की है? तो ऑप्शन बी महाराष्ट्र की सरकार ने। क्वेश्चन नंबर 581, तीनवा राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किस शहर में किया गया? ऑप्शन बी अहमदाबाद में। क्वेश्चन नंबर 582, राष्ट्रपति भवन स्थित मुगल गार्डन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? ऑप्शन बी अमृत उद्योग। क्वेश्चन नंबर 583, भारतीय अंडर 19 महिला क्रिकेट ने फाइनल में किस टीम को हराकर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता? ऑप्शन डी इंग्लैंड को हराकर। क्वेश्चन नंबर 584, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का टाइटल किस टीम ने जीता? ऑप्शन ए जर्मनी। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर 585, पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 किस राज्य में आयोजित किया गया? मध्य प्रदेश। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 586, भारत ने सालाना 12 चीतों को भारत लाने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो है ऑप्शन ए दक्षिण अफ्रीका के साथ। क्वेश्चन नंबर 587, बजट 2023-24 में अमृत काल के लिए कुल कितने विजन बनाए गए हैं? टोटल 3 विजन बनाए गए हैं बजट 2023-24 के अमृतकाल के दौरान, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर 588, किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी वायुसेना में ब्रिगेडियर जनरल ग्रेड पर नियुक्ति के लिए नामित किया गया है? तो क्वेश्चन 588 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी राजा जे चारी, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर 589, भारत की पहली इंट्रानेजल कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का नाम क्या है? Option A Incovacc. Question number 590, Madhya railway के लिए महाप्रबंधक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन बी नरेश लालवानी को। क्वेश्चन नंबर 591, इसरो के आदित्य एल वन प्रोजेक्ट के लिए visible emission line coronagraph payload का निर्माण किसने किया है? Option C Indian Institute of Astrophysics ने। क्वेश्चन नंबर 592, प्रतिवर्ष विश्व कैंसर दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? ऑप्शन ए 4 फरवरी को। क्वेश्चन नंबर 593, मलयालम सिनेमा की किस एक्ट्रेस की 120वीं जयंती पर गूगल ने डूडल के माध्यम से श्रद्धांजलि दी? Option D P K Rosy. Question number 594, मध्य अफ्रीका देश इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला पीएम के रूप में
किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा option C Manuela Roka Botey. Question number पाँच सौ पचानवे, पीएम मोदी ने Hindustan Aeronautics Limited greenfield helicopter factory का उद्घाटन किस राज्य में किया? तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ये आने के चांस रह सकते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा कर्नाटका में। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ छियानवे, जी ट्वेंटी रोजगार कार्य समूह की बैठक किस शहर में आयोजित की गई? ऑप्शन ए जोधपुर में। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ सत्तानवे, भारत के किस एथलेटिक्स ने एशियन इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में शॉर्ट पुट इवेंट में गोल्ड जीता है? तो ऑप्शन ए तजिंदर पाल सिंह ने। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ अट्ठानवे, फाइजर इंडिया ने किसे नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया है? तो option B Meenakshi Nevatia. Question number पाँच सौ निन्यानवे, हाल ही में यूरोपीय संघ ने किस वर्ष से गैस और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना। तो यूरोपीय संघ ने वर्ष 2035 से गैस और डीजल कारों पे प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। क्वेश्चन नंबर 600 है, ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। साइक्लोन गैब्रियल को देखते हुए किस देश ने नेशनल इमरजेंसी की घोषणा की है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी न्यूजीलैंड ने। सो फ्रेंड, ये 300 के आसपास हमने भी क्वेश्चन देख लिए इस वीडियो में। सो इसके नेक्स्ट पार्ट में हम इससे आगे क्वेश्चन 300 देख लेंगे, जहां पे आपके तकरीबन 1000 क्वेश्चन हम कवर कर लेंगे। इससे पहले जो मैंने 11 पार्ट बनाए हैं उसके अंदर हमने टोटल 300 क्वेश्चन देखे, 330, और उसके बाद इस पार्ट के अंदर हमने कंप्लीटली 600 तक कवर कर लिए हैं। इससे नेक्स्ट पार्ट में हम 900 क्वेश्चन पूरे देख लेंगे। सो जो भी बच्चा प्रिपरेशन कर रहा है गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, सो वो इन वीडियो को आराम से देख के अपने इस साल के जो Current Affairs कवर कर सकता है, और जो भी आपके एग्जाम में 4 से 5 मिनट क्वेश्चन आते हैं वो आप इजीली कवर कर लेंगे। सो इससे पहले वाले जो भी वीडियो है मैं उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके भी last six month current affairs के नाम से आपको वो वीडियो मिल जाएंगी। सो वहाँ से क्लिक करके भी आप सारे Current Affairs कवर कर सकते हैं। ठीक है, सो नेक्स्ट पार्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, बेल आइकन क्लिक करके रखना, ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन पहुंचते रहें। और अगर आपको वीडियो ठीक लगी तो लाइक जरूर करना। सो मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, धन्यवाद।